हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? अपने दम पर लिखते हैं इस राशि वाले सफलता की कहानी। हर कोई करता है इनकी तारीफ़। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देख लेते हैं कौन कौन सी राशि वाले हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहों का प्रभाव मनुष्य पर पड़ता है। ग्रहों के प्रभाव से राशियाँ भी प्रभावित होती हैं। जब शुभ ग्रहों की संख्या कुंडली में अधिक होती है तो ऐसा व्यक्ति अपने दम पर यानी बिना किसी सहयोग से पहचान बनाने में सफलता हासिल करते हैं। इसलिए सफलता दूसरों को भी सफल बनाने के लिए प्रेरित करती है। यह लकी राशियाँ कौन सी हैं, आइए जानते हैं। वृषभ राशि का स्वामी शुक्र ग्रह है। ज्योतिष शास्त्र में शुक्र को लग्जरी लाइफ, धन और लोक प्रियता का भी कारक माना गया है। शुक्र जब इस राशि में होता है तो शुभ फल प्रदान करता है। ऐसे लोग अपने काम को बहुत ही अच्छे ढंग से करते हैं। ऐसे लोग आलस से दूर रहते हैं। इनके द्वारा किए गए कार्य लोगों को प्रभावित करते हैं। वृष राशि के लोग तकनीक के अच्छे जानकार होते हैं, जिस कारण उनके काम करने के तरीके में एक विशेष बात दिखाई देती है। जिन लोगों का नाम ई, उ, ए, ओ, बा, बी, बू, बे, बो से आरंभ होता है, उनकी राशि वृषभ कहलाती है। मकर राशि के लोगों की स्टाइल में एक शाहीपन देखने को मिलता है। ये अपनी छवि, पद की गरिमा, अनुशासन, नियम और मर्यादा को विशेष ध्यान रखते हैं। मकर राशि के स्वामी शनि देव हैं। ज्योतिष शास्त्र में शनि ग्रहों को सभी ग्रहों में न्यायाधीश बताया गया है। यही कारण है इस राशि के लोग नियमों को मानने वाले होते हैं। इनके भीतरी और बाहरी दोनों स्वभाव में
भी नर्मता पाई जाती है। ये ऊपर से सख्त और भीतर से नर्म दिल होते हैं, जिस कारण लोग उन्हें कभी कभी पहचानने की गलती कर देते हैं। मकर राशि के लोग सभी को साथ लेकर चलने वाले होते हैं। ये दूसरों के हितों की रक्षा करने वाले होते हैं। इनमें नेतृत्व बनाने की क्षमता होती है। ये हर ज़िम्मेदारी को बहुत ही अच्छे ढंग से पूरा करने वाले होते हैं।
ये जीवन को राजाओं की तरह जीते हैं। जिन लोगों का नाम भो, जा, जी, की, खू, खे, खो, गा, गी है से शुरू होता है, उनकी मकर राशि होती है।
तो फ्रेंड, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।